Bhilai steel plant contractors welfare association के पदाधिकारियों ने पत्रकार वार्ता में bhilai इस्पात संयंत्र प्रबंधन पर गंभीर आरोप लगाते हुए आउटसोर्सिंग के माध्यम से क्षेत्र के स्थानीय ठेकेदारों और मजदूरों को बेरोजगार करने का आरोप लगाया है।
Bhilai steel plant contractors welfare association के पदाधिकारियों ने पत्रकार वार्ता में बताया कि bhilai इस्पात संयंत्र प्रबंधन और विशेष तौर पर झारखंड प्रदेश के ठेकेदारों की मिलीभगत से क्षेत्र के स्थानीय ठेकेदारों और मजदूरों को बेरोजगार करने का काम किया जा रहा है। इसमें मजदूरों के मेडिकल कराने को लेकर भी मनमानी कीमत वसूलने का आरोप भी लगाया है एवं सरकारी अस्पतालों को छोड़कर निजी एजेंसियों से मेडिकल कराकर उसके एवज में भारी भरकम पैसे प्रबंधन वसूल रहा है और उनके बावजूद ज्यादातर मजदूरों को अनफिट घोषित कर दिया जा रहा है, जिससे अन्य प्रदेश के ठेकेदारों को मौका मिले और वह अपने मजदूरों से bhilai इस्पात संयंत्र में कॉन्ट्रैक्ट लेकर काम कर सकें। इसके एवज में प्रबंधन के अधिकारियों को मोटी रकम घूस के तौर पर मिल रही है, ऐसा कहना है Bhilai steel plant contractors welfare association के पदाधिकारियों का। इसके अलावा स्थानीय ठेकेदारों पर मनमाना जुर्माना भी बीएसपी प्रबंधन द्वारा लगाया जा रहा है, जिससे हताश होकर आने वाले समय में स्थानीय ठेकेदारों और मजदूरों द्वारा अपना आक्रोश व्यक्त करते हुए प्रबंधन के खिलाफ मोर्चा खोलने और प्रदर्शन करने की रणनीति बनाई जा रही है।
हम लोग आरोप यही लगा रहे हैं कि जो आज मेडिकल जो करवाया जा रहा है और मेडिकल के नाम पर जो बाहरी एजेंसी को लगा करके और लेबरों का अनफिट करने का जो कुचक्र किया जा रहा है उसको बंद किया जाए और पूर्व की भांति पूर्व की भांति मेडिकल करा करके और फिट फिट का सर्टिफिकेट देते हुए दिया जाए, जिससे कि सभी कार्यरत जो लेबर श्रमिक हैं उनका गेट पास बन सके और वो लोग काम कर सकें। कंपनी एक बाहरी कंपनी है, क्या नाम है?
रेणुका डायग्नोस्टिक।
हाँ, रे, रेणुका डायग्नोस्टिक, जो बाहरी बिलासपुर की कंपनी है जिसको हम लोग जानते भी नहीं है, उसको दिया गया है। वो भी लिमिटेड टेंडर के नाम से दिया गया है, कोई भी टेंडर भी नहीं निकाला गया है, जो हम लोगों की जानकारी है। हाँ, इससे हो रहा है कि हमारे लगभग सेवेंटी परसेंट वर्कर अनफिट हो रहे हैं। और होती क्या है कि यहाँ का जो नियम है, जो बिहार सॉरी प्लांट का जो ऑपरेशन का जो नियम है कि जो आज वर्क ऑर्डर अगर आपको दिया गया तो कल मैनेजमेंट बोलती है कि आपको काम चालू करना है, तो विद इन टू या थ्री डेज में यदि हमको सौ लेबर्स लगाना है तो हमको तुरंत लगाना है। तो हम सौ लेबर्स का तुरंत मेडिकल जैसा चौदह सौ पचासी रुपया पर लेबर के हिसाब से जमा कर, माने जो दिया का है उसके अनुसार जमा करते हैं, तो पता चलता है कि हमारा सेवेंटी, उसमें सेवेंटी परसेंट लेबर छट गए, फोर्टी परसेंट अनफिट हो गए। तो हम उससे हमें कहाँ से लेबर लाएंगे, और एक्सपीरियंस लेबर लग नहीं सकते हैं अंदर में, तो उसके कारण हमारा काम भी हैम्पर होता है और प्रबंधन हमारे ऊपर पेनाल्टी क्लॉज डाल करके हमारे ऊपर एक्शन लेती है, यहाँ तक कि डिवार करने की कार्रवाई भी करती है, करने की मंशा बना रही है, शोकॉज नोटिस भी देने की मंशा बना रही है।
अभी क्या चाह रहे हैं आप?
हम ये चाह रहे हैं कि पूर्व की भांति जिस तरह से हमारा गेट पास बनाया जाता था सेफ्टी नियमों के तहत मेडिकल करा करके जिस तरह से पूर्व की भांति बनाया जाता था उसी अनुसार बनाया जाए, जिससे कि कार्यरत जो जिस तरह से काम सुचारू रूप से चल रहा था उसी तरह से चले। सोमवार से डिसीजन है कि इसको विरोध स्वरूप हम लोग जितने भी इस नए नियमों का विरोध स्वरूप कोई भी हमारा श्रमिक bhilai स्टील प्लांट में जिनको भी काम मिला है और जो गेट पास बनाने के पहले जो मेडिकल करवाया जाता है वो कोई भी श्रमिक का मेडिकल कल से करवाया नहीं जाएगा।
Bhilai steel plant contractors welfare association के पदाधिकारियों ने एक लंबे समय से बीएसपी प्रबंधन द्वारा ऐसा खेल खेले जाने की बातें पत्रकार वार्ता में कही हैं और अब बर्दाश्त की हद पार होने के बाद Bhilai steel plant contractors welfare association के पदाधिकारियों के साथ मिलकर स्थानीय मजदूर इसका विरोध करने का मन बना चुके हैं। देखना होगा कि स्थानीय ठेकेदारों और मजदूरों का यह प्रदर्शन और विरोध bhilai इस्पात संयंत्र प्रबंधन पर कितना असर डाल सकता है। ग्रैंड ACN news के लिए bhilai से संतोष शर्मा की report.